आज की सबसे बड़ी breaking news students, Pakistan Medical Commission NMDCAT exam की बेसिस पे डिफरेंट Medical कॉलेजेस पाकिस्तान के ऑल ओवर the Pakistan जितने भी Medical कॉलेजेस हैं, चाहे वो प्राइवेट है या गवर्नमेंट सेक्टर के, उन Medical कॉलेजेस में कितना एक्सपेक्टेड मेरिट और आपको अपने FSc के नंबरों के मुताबिक NMDCAT टेस्ट में कितने नंबर लेना ज़रूरी है। आज की वीडियो देखें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपका किस Medical कॉलेज में एडमिशन या दाखिला आपको मिलेगा। इंतहाई इंपॉर्टेंट वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आप लोगों ने EDUCATION Happiness यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ साथ आप लोगों ने बेल आइकन को प्रेस करना है। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा निजी और सरकारी, इसका मतलब ये है कि प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर में जितने भी Medical कॉलेजेस आते हैं वहाँ पे दाखिले के लिए आपको कितने नंबरों की ज़रूरत है, यानी कि आपको NMDCAT टेस्ट के अंदर कितने Marks लेना ज़रूरी है for MBBS BDS admission in 2021 session. तो वीडियो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। इंतहाई इंपॉर्टेंट और फ्रूटफुल वीडियो है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले काइंडली सब्सक्राइब करें EDUCATION Happiness यूट्यूब चैनल को and also press bell icon. Students, मैं बताऊंगा कि आप लोगों के अगर FSc में 900 है या 950 है या 1050 है, जितने भी नंबर है आप लोगों को उसके मुताबिक आपको NMDCAT टेस्ट के अंदर कितने Marks लेना ज़रूरी है। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट बतानी है Pakistan Medical Commission NMDCAT result की। आप लोगों का जो रिजल्ट है फाइनली उसकी जो डेट है वो अब फाइनल है, 100% कंफर्म है कि वो सिक्सटीन ऑफ दिसंबर को ठीक सुबह early in the morning almost 9 AM NTS की वेबसाइट पे अपलोड होगा। स्टूडेंट्स, मैं फिर अब बता रहा हूँ कि आप लोगों का जो रिजल्ट कार्ड है वो NTS की वेबसाइट पे आएगा, आपकी PMC के वेबसाइट पे रिजल्ट अनाउंस नहीं होगा। तो आपने क्या करना है, आपने जाना है सीधा NTS की वेबसाइट पे, वहां जाके अपना लॉगिन आईडी, पासवर्ड या रोल नंबर स्लिप एंटर करके आप लोग जो उनसे रिजल्ट हासिल कर सकते हैं। उसके मुतालिक भी अपडेट हमारी टीम आपको रोज़ बताती रहेगी। तो इसीलिए आप लोगों ने EDUCATION Happiness यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब रखना है ताकि कोई भी अपडेट आपके मिस ना हो। उसके अलावा आपको सिक्सटीन दिसंबर को आपकी केस की हेयरिंग भी है, जिसमें NMDCAT रिकंडक्ट करवाना है या नहीं करवाना उसके मुतालिक फाइनल फैसला होगा। गाइस, सुनने में आ रहा है सोर्सेज के मुताबिक आपके NMDCAT के रिकंडक्ट के चांसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो ऐसे में कुछ भी है वो इंशाअल्लाह ताला हमारी EDUCATION Happiness यूट्यूब टीम आप स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल है। हम आपको इंशाल्लाह गाइड करेंगे इस चीज़ में। लेकिन आप लोगों ने जो उनसे सारी अपडेट्स, जो सारी अलर्ट्स हैं, अगर आप चाहते हो कि आपको ऑन टाइम मिलती जाए तो सारी INFORMATION हासिल करने के लिए आप लोगों ने EDUCATION and Happiness यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। और सब्सक्राइब के साथ साथ अगर आप लोग बेल आइकन को प्रेस कर लेते हैं तो आपकी कोई अपडेट मिस नहीं होगी। तो अभी स्टूडेंट सब्सक्राइब करें EDUCATION Happiness यूट्यूब चैनल को and also press the bell icon, क्योंकि इसी चैनल के ऊपर सबसे पहले हर MDCAT, चाहे वो NUMS की है चाहे PMC की है, सबसे पहले इसी चैनल के ऊपर अपलोड की जाती हैं। स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की इस वीडियो का मेन पार्ट। स्टूडेंट, सबसे पहले आप लोग देखेंगे आपके FSc के नंबर साथ साथ मेंशन है और साथ आपके ENTRY TEST में आपको कितने नंबर ज़रूरी हैं वो भी साथ साथ लिखा हो गया। तो अगर आपके FSc के अंदर अगर आपने पार्ट टू पार्ट वन में आपके जो टोटल नंबर बने हैं that are almost 800 plus और 850 से कम है, तो अगर आपके ENTRY TEST में 190 प्लस आ जाते हैं तो आपका MBBS BDS में दोनों सेक्टर्स चाहे गवर्नमेंट या प्राइवेट वहाँ पे एडमिशन या दाखिला हो सकता है।
उसके अलावा अगर आपके FSc के अंदर 850 प्लस है तो आप ENTRY TEST में इजीली 185 अगर हासिल करते हैं तो आपने किसी भी अगर Medical कॉलेज में एडमिशन या दाखिला हासिल करना है तो वहाँ पे आप लोग एडमिशन हासिल कर सकते हैं। गाइस ये थे दो नंबर, यानी कि एक FSc में 800 और दूसरा 850। अगर आपकी 800 भी नहीं है और आपके 850 भी नहीं है, आपके नंबर इससे ज़्यादा है, तो आपको फिर कितने नंबरों की ज़रूरी है, कितने नंबर ज़रूरत है आपको वो भी बताता हूँ। तो स्टूडेंट्स अगर आपके जो FSc में टोटल नंबर है वो 900 है तो इट मीन्स कि आपको ENTRY TEST के अंदर 175 लेना है। 175 इसलिए लिखा गया है क्योंकि 900 के साथ आपकी जो परसेंटेज बन रही है दैट इज़ ऑलमोस्ट 85। तो अगर आप 85 इसमें लेते हो और ENTRY TEST में भी 85 परसेंटेज लेते हो तो आपका ईजीली जिस भी Medical कॉलेज में आप एडमिशन दाखिला हासिल करना चाहते हो वहाँ पे आपको मिल सकता है। अगर आपके FSc में 950 प्लस है तो आपको गाइस ENTRY TEST में 170 नंबर चाहिए। ये दोनों स्टेटिस्टिक्स बिल्कुल ठीक है। अगर आपके नंबर इसके मुताबिक हैं तो आप किसी भी Medical कॉलेज में अप्लाई करके MBBS, BDS इन दोनों में दाखिला या एडमिशन हासिल कर सकते हैं। बिल्कुल सही स्टेटिस्टिक्स है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके 900 भी नहीं है, 950 भी नहीं है, 800 भी नहीं है, 850 भी नहीं है, तो फिर आपको कितने नंबरों की ज़रूरत है अगर आपके नंबर 950 से भी ज़्यादा है। ठीक है, तो अभी ज़रा मेन पार्ट स्टार्ट हो रहा है क्योंकि इसी नंबरों में ज़्यादातर स्टूडेंट्स की जो रेशियो होती है वो इन्हीं में होती है। क्योंकि सुनने में आया कि पंजाब में ऑलमोस्ट 1000 से अबव जो से ऑलमोस्ट 6000 स्टूडेंट जो है वो 1000 से अबव है, ठीक है, पंजाब के अंदर सिर्फ। तो अगर हम बात करें FSc की तो अगर आपके 980 प्लस है, ठीक है, यानी कि अगर आपके 950 से 979 नहीं बल्कि 980 से अबव है और 990 से कम है, यानी कि 980 से 990 के इन बिटवीन है, तो आपको ENTRY TEST में 160 या 165 तक नंबर लेना कंपलसरी है for admission in government Medical colleges. और अगर आपके 980 से भी ज़्यादा है, यानी कि 991, 992, 1000 तक है, 990 से लेके 1000 तक, तो आपको ENTRY TEST के अंदर ऑलमोस्ट 160 मार्क्स की इंतहाई ज़रूरी है। उसके अलावा फोर्थ नंबर पे स्टूडेंट्स अगर आपके 1000 की लाइन में है, लाइक आपके 1000 से लेके 1001 से लेके 1020 से कम कम है, तो अगर आप इजीली 150 से लेके 160 तक, स्पेशली एवरेज 155 अगर आप नंबर लेते हैं तो आपका Medical में एडमिशन या दाखिला हो, हो, हो सकता है। उसके अलावा स्टूडेंट्स अगर आपके 1020 से भी ज़्यादा हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स इस तरह के भी हैं जिनके 1028, 1023 एंड सो ऑन, अगर आपके 1020 से ज़्यादा है तो आपके 120 या 130 भी अगर आ जाते हैं PMC NMDCAT exam में तो आपका एडमिशन हो सकता है। ठीक है, ये आपके टेंटेटिव स्टैटिस्टिक्स थे आपके FSc के मार्क्स के मुताबिक। अगर आपके ENTRY TEST में इतने नंबर हैं तो आपका जो उनसे हर Medical कॉलेज में एडमिशन हो सकता है। ये बिल्कुल वैलिड स्टैटिस्टिक्स आपको बताई गई थी। उसके अलावा थोड़ा सा एवरेज सिस्टम अगर हम मजीद इसकी डिटेल में बात करें तो आप लोग देख सकते हैं, बेसिकली ये एक इंपॉर्टेंट पोस्ट की गई थी from the NUMS and NMDCAT entry test preparation team. Has the closing merit of the previous years was around 81.2 This year merit will be high a little because of FSc results, so apparently merit will be high. Merit जो है ना इस साल आपका काफ़ी ज़्यादा हाई जाने वाला है, ठीक है। ये तो मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बताया था कि जो मेरिट है इस साल वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा। उसकी रीज़न, उसकी वजह यही है कि स्टूडेंट्स के FSc में नंबर ज़्यादा है, तो उसके अलावा NMDCAT का रिजल्ट भी आ रहा है, तो स्टूडेंट्स का मेरिट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई जाने वाला है। तो आप लोग ये स्टेटिस्टिक्स अपनी स्क्रीन के सामने भी देख सकते हैं, कह रहा है कि वन थाउजेंड थर्टी है तो वन फोर्टी थ्री हो तो इतना एग्रीगेट बनता है, एडमिशन हो जाएगा। तो ये भी बिल्कुल सही स्टेटिस्टिक्स है, आप लोग देख सकते हैं। और उसके अलावा अब मैं आपको डिफरेंट Medical कॉलेजेस के लास्ट ईयर के एग्रीगेट बता रहा हूँ, बिल्कुल सही एग्रीगेट है। अगर आपके एग्रीगेट इतने बन रहे हैं तो समझें कि आपका एडमिशन पक्का है। अगर आपका F, F M H college Lahore 89 है, शालामार 88 है, आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन के सामने सारे Medical कॉलेजेस के जो मेरिट है वो मौजूद हैं। बख्तावर के मुल्तान वाले के 85 हैं, अजीज़ फातिमा फैसलाबाद के 85, अल अलीम Medical कॉलेज लाहौर के 83, Multan Medical and Dental College Multan जो है 83 पे आपका राशिद लतीफ़ Medical कॉलेज लाहौर 83, फिर आपका लोधरा में जो कॉलेज है 81 है, Rahbar Medical College Lahore 80, University College of Medicine and Dentistry Lahore 80, फिर फैसलाबाद, ये सारे Medical कॉलेजेस के जो क्लोजिंग एग्रीगेट है, क्लोजिंग का मतलब होता है कि लास्ट ईयर, तो आप लोग अगर इतने एग्रीगेट बन रहे हैं समझो कि आपका MBBS-BDS में दाखिला हो सकता है। अजरा नहीद 78 है, मोहम्मद इस्लाम Medical कॉलेज गुजरांवाला 78, फिर राय Medical कॉलेज सरगोधा 78 है, सहारा Medical कॉलेज नारोवाल 78, एविसीना का 76 है। तो इन सब Medical कॉलेजेस के ADMISSIONS या दाखिले हासिल करने के लिए, डिटेल्स हासिल करने के लिए EducationAndHappiness यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करें। SUBSCRIBE के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस रखें। अल्लाह हाफिज़।